हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो जैसा कि मैंने बोला था royalenfield की अपकमिंग बाइकों को लेकर मैं एक वीडियो बनाऊंगा जल्दी ही आप सबके लिए। आज दोस्तों ये वीडियो आ गई है जिसमें टोटल पांच बाइकें होने वाली है royalenfield की तरफ से। दोस्तों ये पांचों बाइकें मिड ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक आ जाएगी इंडिया में। ऐसे में अगर आप इन बाइकों का वेट कर रहे हो तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए ही है। इस वीडियो में दोस्तों मैं इन सभी बाइकों के लॉन्च डेट, प्राइस और स्पेसिफिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ और आपके जो भी सवाल है royalenfield की अपकमिंग बाइकों को लेकर उन सभी के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो आप वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देख लेना। और दोस्तों मेरा चैनल एक हज़ार सब्सक्राइबर्स के काफी क्लोज है, तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना आगे भी ऐसी ही बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों पहले नंबर पर मैंने रखा है royal Enfield Hunter three fifty को, जो बिल्कुल नया मॉडल है ट्वेंटी ट्वेंटी वन इंडियन market के लिए। सबसे पहले इस बाइक के लुक्स और डिजाइन के बारे में बात कर लेते हैं। ये Hunter three fifty roadster style motorcycle है जो दो बार स्पोर्ट हुई है टेस्ट राइडिंग के दौरान। जैसा कि आप पिक्चर्स में देख ही सकते हो, इस बाइक का डिजाइन थोड़ा थोड़ा मैच करता है स्ट्रीट ट्विन से, जिसमें आपको wide handle bar, stubby exhaust और सिंगल फ्लैट सीट मिलने वाली है। और बाइक के लुक्स को देखकर ऐसा लगता है कि royalenfield ने इसमें exhaust system, tail lamp, indicator और dual gas charge shock absorber, इन सभी पार्ट को इंटरसेप्टर सिक्स फिफ्टी से यूज किया है या फिर उसी मॉड्यूल का सेम रखा है। परफॉर्मेंस और इंजन कैपेसिटी की बात करें तो हंटर थ्री फिफ्टी में सेम क्लासिक थ्री फिफ्टी और meteor three fifty का इंजन यूज किया गया है, जो three four nine C C single cylinder four stroke air oil cooled B S six compact engine है। इसमें मैक्सिमम पावर आपको twenty point four P S की मिल जाएगी sixty one hundred R P M पर और मैक्सिमम टॉर्क दोस्तों आपको सत्ताईस न्यूटन मीटर का मिल जाएगा चार हज़ार आर पी एम पर। बाइक में five speed gearbox transmission और डुअल चैनल ए बी एस आपको मिल जाएंगे। और बाकी फीचर्स के बारे में बता दूं आपको इसमें स्मार्टफोन कनेक्टिविटी और Royal Enfield tripper turn by turn navigation जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। सस्पेंशन और चेसिस के बारे में बात कर लेते हैं। बाइक में फ्रंट में इकतालीस एम एम टेलीस्कोपिक फोर्क और रियर में ट्विन शॉक अब्जॉर्बर है और twin down tube spine frame वाला चेसिस आपको बाइक में मिल जाएगा। हंटर थ्री फिफ्टी का टायर साइज फ्रंट का hundred by ninety M M और रियर का one forty by seventy M M का रहने वाला है। और दोस्तों इसमें आपको ट्यूबलेस टायर और अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे। लाइटनिंग में दोस्तों फ्रंट में हेलोजन लैंप और रियर में एल ई डी टेल light का काम किया है royalenfield ने, लेकिन इसके टर्न सिग्नल्स आपको हेलोजन बल्ब वाले ही मिलेंगे। तो चलिए इसके लॉन्च डेट और प्राइसिंग के बारे में आपको बताता हूँ। हंटर थ्री फिफ्टी का दोस्तों एक्सपेक्टेड लॉन्च मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन का रखा गया है और बाइक का एक्सपेक्टेड प्राइस एक लाख सत्तर हजार एक्स शोरूम तक रहने वाला है। इस लिस्ट की अगली बाइक है royal Enfield roster six fifty. दोस्तों royalenfield अपने ट्विन सिलेंडर लाइनअप को इंक्रीज करा और लॉन्च करा आप सबके लिए क्रूजर रोस्टर सिक्स फिफ्टी को। ये बाइक कंपनी के फ्लैगशिप वेरिएंट में आएगी, जैसा कि इंटरसेप्टर और कॉन्टिनेंटल जी टी आती है। दोस्तों ये बाइक तीन से चार बार स्पोर्ट हो गई है टेस्ट राइडिंग के दौरान, जिसमें काफी मस्कुलर और अपराइट लुक दे रही है। इसके लॉन्च डेट और प्राइसिंग के बारे में बात करते हो दोस्तों ये बाइक आपको royalenfield की तरफ से मई से जुलाई तक देखने को मिल जाएगी इंडियन मार्केट में। और दोस्तों इसका प्राइस अभी तक डिस्क्लोज नहीं हुआ है, लेकिन जो एक्सपेक्टेड रखा गया है वो तीन लाख दस हजार से तीन लाख तीस हजार तक का रखा गया है। बाकी इसके फीचर्स के बारे में आपको बताता हूँ, जितना मेरे को पता चला है इसमें आपको कंसोल सेमी डिजिटली मिलेगा और adjustable dual channel A B S और टर्न बाय टर्न नेविगेशन जैसे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। दोस्तों ये तीसरी बाइक काफी स्पेशल है royalenfield की तरफ से। पहली बार royalenfield ने हाई सी सी सेगमेंट वाली बाइक पर काम किया है और बाइक को काफी अग्रेसिव फ्यूचरिस्टिक लुक दिया है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। रॉयल एनफील्ड ने इस बाइक का नाम बोबर एट थ्री एट रखा है। दोस्तों इसका फिलहाल में कॉन्सेप्ट ही सामने निकल कर आया है, जिसमें यह bike eight three eight C C V twin O H C liquid cooled B S six compact engine के साथ आएगी, जिसमें इस बाइक का मैक्सिमम पावर नाइंटी बी एच पी का होगा और मैक्सिमम टॉर्क आपको हंड्रेड न्यूटन मीटर का मिल जाएगा। बाइक में six speed gearbox transmission और डुअल चैनल ए बी एस रहने वाले और फ्रंट टायर में आपको डुअल डिस्क का ऑप्शन मिल जाएगा। सस्पेंशन की बात करें तो दोस्तों आपको फ्रंट में गिर्डर फोक सिंगल डैम्पर और रियर में single damper with progressive link वाले सस्पेंशन आ जाएंगे। और कंसोल बाइक में फुली डिजिटल रहने वाला है, जिसमें आपको speedometer, tachometer, odometer, trip meter, fuel gauge, gear indicator, A B S light जैसे फंक्शन शो हो जाएंगे। लाइटनिंग दोस्तों फुल्ली एल ई डी होने वाली रॉयल एनफील्ड की तरफ से। और दोस्तों इसके लॉन्च और प्राइसिंग के बारे में आपको बता देता हूँ। अभी तक इस बाइक की लॉन्च और मैन्युफैक्चरिंग कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि ये बाइक आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एंड तक या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के मिड तक देखने को मिल जाएगी इंडियन मार्केट में। फोर्थ बाइक है twenty twenty one Royal Enfield Classic three fifty. दोस्तों कंपनी ने अपनी क्लासिक थ्री फिफ्टी में और भी ज्यादा प्रीमियम लुक देने का वादा किया है, जिस वजह से कंपनी ने इसमें कुछ प्रीमियम पार्ट डाले। तो चलिए उन सब के बारे में बात कर लेते हैं। Twenty twenty one Classic three fifty में आपको टेल लाइट और साइड इंडिकेटर एल ई डी वाले देखने को मिलेंगे और फ्रंट में हर बार की तरह हेलोजन बल्ब भी देखने को मिल जाएगा। बाइक में cradle frame, front telescopic fork और रियर ट्विन शॉक अब्जॉर्बर के साथ डाला है और ये बाइक भी स्पोर्ट हो चुकी है टेस्ट राइडिंग के दौरान चेन्नई में। इंजन के बारे में आपको बता देता हूँ दोस्तों, क्लासिक थ्री फिफ्टी में three fifty C C air cooled fuel injected engine आपको मिल जाएगा, जो फिलहाल में ही meteor three fifty में यूज किया गया है, जिसमें maximum power twenty point four eight B H P और मैक्सिमम टॉर्क सत्ताईस न्यूटन मीटर का रहने वाला है। बाइक के ट्वेंटी ट्वेंटी वन वेरिएंट में आपको six speed gearbox transmission मिल जाएंगे, जो कि बाइक के परफॉर्मेंस को और भी बेटर कर देंगे हाईवे टूरिंग पर। दूसरा चेंज है बाइक के ब्रेक में, जिसमें फ्रंट ब्रेक को राइट की तरफ मूव कर दिया गया और साइज को भी थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया है बाकी रॉयल एनफील्ड की बाइकों से। और बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको थर्टीन पॉइंट फाइव लीटर्स की मिल जाएगी। और दोस्तों क्लासिक थ्री फिफ्टी अब माइलेज आपको चालीस पॉइंट आठ किलोमीटर पर लीटर का दे देगी। तो जो राइडर्स इस बाइक को माइलेज की वजह से नहीं परचेज करते थे वो भी अब इस बाइक की तरफ मूव करने लग जाएंगे। बाकी बात करें तो बाइक में कुछ ज्यादा फर्क आया नहीं है। तो चलिए इसके लॉन्च डेट और प्राइसिंग के बारे में आपको बता देता हूँ। बाइक की लॉन्च डेट दोस्तों एक्सपेक्टेड जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन की रखी गई है एक लाख सत्तर हजार के एक्स शोरूम प्राइस पर। लिस्ट की आखिरी और फिफ्थ बाइक है दोस्तों twenty twenty one Bullet three fifty. इस बाइक में दोस्तों ज्यादा चेंजेस नहीं आने वाले रॉयल एनफील्ड की तरफ से। कंपनी बुलेट थ्री फिफ्टी में थोड़े बहुत ही चेंजेस करेगी, उन सभी के बारे में आपको बता देता हूँ। बाइक का इंजन आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन वेरिएंट में और ज्यादा रिफाइन देखने को मिलेगा और थोड़ी सी पावर को भी इंक्रीज कर दिया जाएगा। बाकी इस बाइक में ट्वेंटी ट्वेंटी वन वेरिएंट के बाद आपको ट्यूबलेस टायर और अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। और दोस्तों फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है कि बुलेट थ्री फिफ्टी में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आ जाए। बाकी कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं है। तो इसके लॉन्च और प्राइस के बारे में आपको बता देता हूँ। इस बाइक की लॉन्च डेट अगस्त से सितंबर मंथ के आसपास रखी गई है और प्राइस दोस्तों एक्सपेक्टेड एक लाख चालीस हजार के एक्स शोरूम प्राइस पर रहने वाला है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो रॉयल एनफील्ड की अपकमिंग बाइकों को लेकर जो twenty twenty one में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आप कौन सी रॉयल एनफील्ड की बाइक का वेट करने वाले हो। और दोस्तों अगर आपको और भी कोई अपकमिंग बाइक और बजट बाइक से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो आपको मेरे चैनल पर काफी सारी वीडियोस मिल जाएंगी इन बाइकों से रिलेटेड। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इन वीडियोस को एक बार जाकर जरूर देख लेना अगर आप कोई भी बाइक लेने के बारे में सोच रहे हो या लेने का प्लान कर रहे हो। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें आगे भी ऐसे ही बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए, और बेल आइकन को प्रेस भी जरूर कर लें ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए।